शनिवार को लोगसबए स्पीकर और सांसत सुमित्रा महाजन और मुख्यमंद्रि शिवराथ सिंग चौहान एक भवे समारों में शहर वासियों को कई भवे सौगाते देंगे इसी कारिक्रम की तैयारी का जायजा लेने के लिए कलेक्टर और डी आरेम तो आईए देखते हैं यात्रियों के लिए क्या भवे सौगाते हैं शनिवार को रेलवे स्टेशन पर भवे समारों होने जा रहा है जिसमें रेल मंत्री प्यूज गोयल लोगसभा स्पीकर सुमित्रा महाजन और मुख्यमंत्री शिवराथ सिंग चौहान शामिल होंगे उजन और इंदौर में होने वाले इस आयोजन को लेकर की जारही तैयारिओं का जायजा लेने इंदौर रेलवे स्टेशन पर कलेक्टर निशांतवरवड़े और DRM पहुँचे DRM ने बताया कि कल होने वाले कारेक्रम में आने वाले अतितियों और आम जनता सहित यात्रियों को किसी भी प्रकार की कोई परेशानी ना हो इसके लिए आवश्चिक दिशा निर्देश दिये गए है साथ ही उन्होंने कहा कि इंदौर देवास दोहरी करन का कारे दो साल में पूर्ण किया जाने का लक्ष रखा गया है अब लोगों को पता है कि कल जो है अपने इंदौर से उज्जयन दोहरी करन लाइन का हो रहा है लख़ी नगर से लेके रतलाम इलेक्टिफेकेशन इसके अलावा महू स्टेशन का विस्तार इनका सिलन्यास का प्रोग्राम है इसके अलावा अभी जो लिफ्ट लगाई गई है एसकलेक्टर लगाई गए है एलीडी का यहां पर सर्वीज स्टेशन में लग गए हैं इसके लिए मुख्य मंत्री जी मैडम बहुता महाजिन जी जिनका इसके त्मधान में यह सब प्रोग्राम पो रहा है इसके लिए जो त्यारी करनी थे हमें क्या function और्गनेज करना है, स्टेज बिवस्था क्या रहेगी और कैसे जो guests हैं उनको कैसे लाना है, कैसे उनको बैठाना है, क्या क्या बिवस्था करनी हैं वो सब देखने के लिए हम लोग आए हुए हैं इसको अपर इसी तैरी को ही कि इंदोर में रेलवे द्वारा यात्रियों को 1000 करोड के विकास कारियों की सौगात दी जा रही है। आज आयोजन के तैयारियों का जैजा लिया है। उम्मीद है कि शनिवार को होने वाले इस आयोजन के बाद यात्रियों को